हमेशा की तरह आज एक बार फिर से बात करने वाले हैं top ten tips and tricks के बारे में। और हाँ, अभी तक आपने I N D M channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो और चलो फटाफट से ये वीडियो शुरू करते हैं। ये जो अपना केक वाले पॉइंट का स्टेज है उसके पीछे देखोगे तो आपको दो नारियल के झाड़ दिखेंगे। आपको फटाफट से स्टेज के पीछे आ जाना है। तो अब बताता हूँ कि कैसे आप नारियल के झाड़ के ऊपर जाके होल्ड कर सकते हो। इसके लिए आपको जरूरत पड़ने वाली है पोर्टल स्टाफ की, वो जादू की छड़ी की जरूरत पड़ेगी। तो बस आपको अपनी जादू की छड़ी निकालना है और यहाँ से नीचे से ट्राई करते हुए ऊपर जाना है, ठीक है। और यहाँ पे ऊपर साइड में आपको पोर्टल बनाना पड़ेगा। तो वापस से एक बार करते हैं और बिल्कुल आराम से होल्ड करके बना लेना है, ठीक है। जैसे कि अभी मेरा बन गया है। अब धीरे धीरे आपको अंदर आ जाना है, एकदम धीरे से करके। तो फिर आप आसानी से आ जाओगे नारियल के पेड़ के ऊपर और यहाँ पे रह के आप होल्ड कर सकते हो, कैंप कर सकते हो। और यहाँ पे अगर पोचिंकी में कोई बंदे आपको दिखते हो तो यहीं से रह के आप उन्हें नॉक फिनिश दे सकते हो, ठीक है। तो एक बार मैं वापस से बाहर साइड जाता हूँ, ठीक है। मैं इधर आ गया भाई, धीरे धीरे करके जाना है, जॉयस्टिक आगे मत कर देना नहीं तो गिर जाओगे। आपको बस धीरे से पोर्टल में जाना है, आप आसानी से यहाँ पे रुक जाओगे, ठीक है। और थर्टी सेकेंड बाद तो यार ये पोर्टल गायब भी हो जाता है और फिर यहाँ पे भाई किसी भी एनिमी का ध्यान नहीं जाएगा कि आप यहाँ पे हो। तो देखो यार वो पोर्टल अभी गायब हो गया है। एंड यहाँ पे देखो मैं छिपता हूँ तो भाई कोई नहीं देख पाएगा, समझ रहे हो ना। तो आपकी मर्जी है, आप इस नारियल के झाड़ के ऊपर छुपना चाहो तो छुप सकते हो। तो खैर बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। एरेंगल मैप में आपको कुछ ऐसी चार गुफाएं देखने को मिलती है। तो भाई आपको चाबी से ये गुफा खोल लेना है एंड यहाँ पे एक ट्रिक काम करती है। तो फिर जैसे आप अंदर आओगे तो ये आपको एक ब्रिज लगेगा, ठीक है। ब्रिज के लगते ही आपको रुक जाना है और आप ऊपर देखोगे तो आपको एक पोर्च दिखेगा जो पिलर से अटैच है। तो फिर अब आपको फटाफट से सामने की तरफ आना है और एक दो जंप लगाना है, ठीक है। अरे भाई चढ़ जा। हाँ, यहाँ पे चढ़ने के बाद आपको थोड़ा सा ऊपर आना है और एकदम कॉर्नर में देखना है यहाँ पे, ठीक है। जॉयस्टिक आगे की तरफ पकड़ के रखना है और जंप जंप स्पैम करना है। आप लोग आसानी से इस पोर्च के ऊपर आ जाओगे। अब भाई यहाँ पे आपकी पूरी एक स्क्वाड होल्ड कर सकती है। तो बस अब यहाँ पे वेट करना है किसी के आने का और यहीं पे बस कैंप करते रहना है। जैसे भाई कोई भी बंदा आएगा तो वो सीधा पेटी की तरफ जाएगा और भाई आप तो पोर्च पे बैठे हो, वो जैसे ही आएगा तो आपको यहाँ से उसे नॉक और फिनिश दे देना है। तो देखो एक बंदा आया और इसको यहाँ पे अपन ने नॉक दिया और अब वो देख रहा है कि भाई मेरे को किसने मारा। तो भाई ये देख मैं पोर्च पे बैठा हूँ और ये ले भाई तेरे को फिनिश दे देते हैं, ठीक है। तो I hope आप लोग ये वाली कैम्प ट्रिक भी समझ गए होंगे। तो चलो यार बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। एरेंगल मैप में आपको कई जगहों पर ये भाला वाला गेम देखने को मिलता होगा। तो फिर आप लोग यहाँ से भाला उठाते हो और भाई ये बलून को फोड़ते हो, ठीक है। एंड फिर जो भी लूट गिरती है तो फिर आप उसको लूटते होगे। तो भाई इस भाले का बस इतना ही काम नहीं है, आप इस भाले से अलग अलग ट्रिक भी लगा सकते हो। जैसे कि अभी मेरे हाथ में भाला है एंड मेरे को कहीं दूर जाना है तो भाई वहाँ पे एम कर लो, पूरा ऊपर देखो एंड भाला ऐसे छोड़ दो। फिर आप भाले के साथ उड़ोगे एंड काफ़ी ज़्यादा ट्रैवल कर लोगे। एंड देखो भाई कितना दूर से मैं यहाँ पे आ गया एंड अभी मेरे पास तो चाबी भी पड़ी है और यार मैं ये खोल लेता हूँ गुफा को, ठीक है। अब अपन दूसरे मिनी गेम पे आ गए हैं एंड ये वाला पॉइंट ब्रिज के पास है। बस आपको यहाँ से भाला उठाना है। लेफ्ट साइड देखोगे तो आपको एक टावर दिखेगा, टावर के ऊपर एम करना है एंड ये रेड वाला पॉइंट जब पूरा ऊपर आ जाए ना तो फिर आपको भाला छोड़ना है, आप फिर भाले के साथ आ जाओगे इस टावर के ऊपर। और तो और भाई ये वाली ट्रिक एक बार में वर्क करती है, आप जितनी बार भी भाला इस टावर पे मारोगे ना आप उतनी बार भाई इस टावर के ऊपर आ जाओगे। और यहाँ पे आप होल्ड करना चाहो तो होल्ड कर सकते हो, और भाई कोई ट्रिक बनती होगी तो यार ट्रिक बना लेना। और खैर अब ये देखो ये वाला मिनी गेम पॉइंट है याजनाया में, यहाँ से आपको भाला उठाना है, स्टेज के बिल्कुल कॉर्नर में आ जाना है, अब ऊपर एम करना है और 275 डिग्री पे भाई भाले को छोड़ना है। फिर जैसे आप ऐसा करोगे ना तो फिर आप हर बार भाई ये जो सामने की तरफ बिल्डिंग दिख रही है ना इसके ऊपर जाके गिरोगे। अगर यहाँ पे एनिमी वगैरह है तो फिर आप उन्हें सरप्राइज अटैक दे सकते हो। तो यार भाले से आप एक से एक ट्रिक लगा सकते हो, तो फिर आपकी मर्जी है, आपको लगाना है तो लगाओ। एंड चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। अब भाई आपको फटाफट से पोर्टल की हेल्प से उस बोट के ऊपर चढ़ जाना है जो ऊपर की तरफ है। एंड यहाँ पे आने के बाद आपको सामने की तरफ जाना है जहाँ पे जिन्नी नहीं होता है वहाँ पे जाना है आपको। तो यहाँ पे फटाफट से चलते हैं एंड यहाँ पे, ठीक है, और ये देखो यहाँ पे जिनी है एंड इसके लेफ्ट साइड रस्सी है एंड राइट साइड भी रस्सी है। तो आपको किसी भी एक साइड आना है एंड यहाँ से जंप लगाना है और अभी गन पीछे रख लेना है और जॉयस्टिक आगे की तरफ ढकेल के रखना है, ठीक है ना, और फिर जंप करना है और क्राउच कर लेना है। आप लोग यहाँ पे आ जाओगे और धीरे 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 करके आपको आगे बढ़ना है, ठीक है ना, गिरना नहीं है आपको, धीरे धीरे आगे बढ़ना है और यहाँ पे रस्सी के पास आ जाना है, ठीक है। अब ऊपर साइड देखोगे तो ये रस्सी ऐसे क्रॉस में गई है, ठीक है ना। तो फिर अब आपको क्रॉस में ही रस्सी के ऊपर अपना पैर डालना है और जैसे ही आपका पैर परफेक्ट बैठ जाए तो फिर आपको आगे की तरफ बढ़ना है। फिर आप रस्सी पकड़ के भाई ऊपर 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 जाने लगोगे एंड यहाँ पे आपको क्राउच कर लेना है और आगे कोई एनिमी दिख रहा है बोट के अंदर तो यार उसको आप यहाँ से नॉक वॉक दे सकते हो। एंड नीचे आ जाओ, आपका ये कवर हो गया, ये जो पर्दा है ये आपका कवर हो गया। और यहाँ पे अगर आप और ऊपर जाओगे तो एक राइट साइड में आपको बाम्बू दिखेगा, आप यहाँ से जंप लगा के इस बाम्बू के ऊपर भी जा सकते हो। और वैसे तो यार इस बाम्बू के ऊपर रुकोगे तो यार एनिमी वगैरह आपको देख लेंगे, लेकिन अगर आप पर्दे में छिप के रहते हो ना तो फिर यहाँ से कोई भी आपको देख नहीं पाएगा, ठीक है ना। तो आप यहाँ से बाम्बू से इस साइड से उस साइड तो नहीं जा सकते शायद, एक बार मैं जाने की कोशिश करता हूँ। तो हाँ भाई यहाँ से अपन उस साइड नहीं जा सकते, तो फिर आपकी मर्जी है आपको राइट साइड चढ़ना है या फिर लेफ्ट साइड चढ़ना है। तो फिर अगर राइट साइड चढ़ोगे तो लेफ्ट साइड नहीं आ पाओगे, लेफ्ट साइड चढ़ोगे तो राइट साइड नहीं जा पाओगे। तो फिर आपकी मर्जी, आपको जैसा भी अच्छा लगे वैसा करना, ठीक है ना, मतलब सिचुएशन के हिसाब से। तो खैर यार चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो मेरे भाई आप लोग को तो डांसिंग ग्रेनेड के बारे में पता ही होगा। तो फिर आप जब भी यार एक ग्रेनेड डालते होगे तो फिर आपको ऐसा लगता होगा कि यार ये सर्कल काफी छोटा है, तो यार उसके अंदर एक और ग्रेनेड डाल दो भाई, सर्कल की साइज थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी। अगर ये भी छोटा लग रहा है तो तीसरा डाल दो और साइज थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी। चौथा डाल दो भाई और साइज थोड़ी बड़ी हो जाएगी। एंड अब पांचवा डाल दो भाई और थोड़ी साइज बड़ी हो जाएगी इस सर्कल की। एंड अभी भी छोटा लग रहा है तो यार छठवां ग्रेनेड डाल दो भाई, अब और भी थोड़ा सर्कल बढ़ जाएगा। तो भाई ऐसे अगर आप छह ग्रेनेड डालते हो ऐसे गोल्ड ग्रेनेड तो सर्कल की साइज बढ़ती है। अगर सातवां फेंकोगे तो सही सर्कल की साइज नहीं बढ़ेगी, आठवां फेंकोगे तो भाई सर्कल की साइज नहीं बढ़ेगी। तो बस आपको ये बताना था कि आप लोग ऐसे छह डांसिंग ग्रेनेड फेंक के सर्कल की साइज बढ़ा सकते हो। सातवां आठवां फेंकोगे तो सर्कल की साइज नहीं बढ़ेगी, बस ये छह तक बढ़ती है, ठीक है ना। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे। तो चलो यार बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ।
अब भाई आपको फटाफट से शेल्टर आ जाना है और शेल्टर का ये वाला डोर है उस शॉप के अपोजिट में और यहाँ पे आपको एक बग्गी लगने वाली है, तो फिर बग्गी आपको लेना है और अब आपको सेंटर चेक कर लेना है। तो फिर आपका जब बग्गी बिल्कुल सेंटर में हो ना डोर के, तो फिर आपको बग्गी से उतरना है एंड यहाँ पे आपको कारपेट यूज करना है, ठीक है ना। तो फिर कारपेट जितना अंदर हो सके उतना अंदर यूज कर लेना है एंड अब कारपेट पे ड्राइव करो और कारपेट को अंदर की तरफ ढकेलो और ये जो नीचे वाला बटन है ना इसको प्रेस करके रखो, ठीक है। जब आपका कारपेट इतना अंदर चले जाए ना तो I think ठीक है, ठीक है ना। फिर यहाँ से आप एग्जिट करो और एक बार नहीं यार कारपेट थोड़ा सा और अंदर करना पड़ेगा, तो यहाँ पे और अंदर ले लो कारपेट को थोड़ा सा। और कारपेट तो भाई अंदर नहीं जा रहा है, तो खैर अब कारपेट से उतरते हैं एंड इतना ठीक है, ठीक है। तो फिर अब यहाँ पे बग्गी में वापस बैठो। अब भाई ना बग्गी से धीरे से धक्का मारो कारपेट को एंड कारपेट अंदर जानी चाहिए, तो अभी अंदर नहीं गई है, वापस से हल्का सा धक्का मारते हैं और अब ठीक है भाई यार कारपेट अंदर धीरे धीरे जा रही है, ठीक है। तो कारपेट जैसी उठ जाए ना हल्की सी, तो फिर आपको बग्गी से उतरना है और आगे की तरफ जाके जंप लगाना है एंड कारपेट के ऊपर ड्राइव करना है। ड्राइव करते ही एक सेकंड रुकना है और फिर एग्जिट करना है। फिर ऐसा करोगे तो फिर आप मेरी तरह आ जाओगे शेल्टर गुफा के आउटसाइड एंड आप लोग यहाँ वहाँ ट्रैवल कर सकते हो, होल्ड कर सकते हो यहाँ पे और हैकर से भी बच सकते हो। और अगर भाई आपके पास पोर्टल स्टाफ है तो फिर आप लोग यहाँ पे पोर्टल स्टाफ का यूज कर सकते हो यहाँ वहाँ जाने के लिए फटाक से। और भाई ये जो पोर्टल स्टाफ है ना ये कहीं बनता है और कहीं नहीं बनता है, जैसे कि देखो सामने की तरफ नहीं बन रहा है और भाई अगर बाहर बनाने की कोशिश करोगे ना तो यार कभी कभार बन जाता है और कभी कभार नहीं बनता है। देखो यार मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूँ भाई कहीं पे भी पोर्टल स्टाफ नहीं लग रहा है, ठीक है ना। और अगर आप लोग यहाँ से बाहर निकलना चाहते हो तो फिर पानी में अगर जंप करते हो तो फिर आप लोग वहीं पे टेलीपोर्ट हो जाओगे जहां से आपने जंप लगाया था, तो फिर आपको वहीं से बाहर निकलना पड़ेगा जिस रास्ते से आप आए थे। बस आपको इस पाइप को पकड़ के आगे की तरफ बढ़ना है और यहाँ पे क्राउच कर लेना है और फिर जैसे आप ऐसा करोगे तो फिर आप बाहर आ जाओगे। तो भाई बहुत ही आसान है अंदर जाना, वापस एक बार आपको करके बता देता हूँ। बस आगे जंप करो, कारपेट पे ड्राइव करो, एक सेकेंड रुको और एग्जिट करो, फिर क्राउच कर लो, आप अंदर आ गए हो शेल्टर के। तो भाई बहुत ही आसान है, कोई भी आ सकता है, आपका पूरा एक स्क्वाड आ सकता है अगर ये परफेक्ट कारपेट और बग्गी लग गई तो, ठीक है ना। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे। तो चलो यार बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। अभी इस समय मैं हूँ निम्बस आइलैंड पे और निम्बस आइलैंड पे एक बोट होती है, आपको वहाँ पे आ जाना है। तो एक बार मैप खोल के आपको दिखा देता हूँ। तो मैं ये वाली बोट के ऊपर हूँ, ठीक है ना। तो आपको ऊपर साइड आ जाना है और यहाँ पे जंप करना है एक, और इस रस्सी पे अगर आप फंसो तो आप जंप जंप लगा के आपको आगे बढ़ना है एंड आपको आगे से एक लेफ्ट मार लेना है, ठीक है। और फिर आपके पास पोर्टल स्टाफ दो होने चाहिए, तो आपको पहला वाला सामने वाली बिल्डिंग पे बना लेना है एंड बिल्डिंग पे चले आना है, ठीक है। और अब वापस से बोट के साइड देखोगे तो ऊपर एक बाम्बू है, बाम्बू के ऊपर आपको पोर्टल स्टाफ बनाना है। तो यहाँ से दूर से तो नहीं बनेगा, आपको नजदीक थोड़ा सा जाना पड़ेगा। अब यहाँ से पोर्टल स्टाफ लगाने की कोशिश करना है और फिर लगा लेना है और फिर आपको धीरे से अंदर आना है। आप लोग दो पोर्टल स्टाफ में इस बाम्बू के ऊपर आ जाओगे और भाई यहाँ से आपको चारों साइड का व्यू मिलता है। अगर यहाँ पे कोई आपको देख लेता है तो यहाँ पे आपको कवर भी मिल जाता है और यहाँ से तो भाई लैंप की लोकेशन भी दिखती है, ठीक है ना। और भाई पीछे से तो आपको कोई मारेगा नहीं क्योंकि पीछे पूरा एंड है। और भाई अगर आप इतना ऊपर आना चाहते हो तो फिर आपके पास दो पोर्टल स्टाफ होना चाहिए एंड फिर आप लोग इस बोर्ड के ऊपर वाले बाम्बू पे आ सकते हो। तो खैर यार बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ।
अब भाई आपको फटाफट से पोर्टल का यूज़ करके ऊपर वाली बोट पे चले आना है एंड ऊपर आओगे तो सामने की तरफ आपको कैनन नजर आएंगे। आपको किसी भी एक कैनन के पास जाना है एंड एंटर कैनन दबा देना है, ठीक है। तो आप इस तोप के अंदर चले जाओगे और अब वेट करना है आपको किसी एनिमी के आने का, और वो जैसे ही आपको दिख जाए ना तो सही टाइम का इंतजार करना है, और वो जैसे ही आपके नज़दीक दिखे तो आपको कैनन से एग्जिट मारना है और फायर देके उसको नॉक कर देना है। तो कुछ ऐसे आप एनिमी वगैरह को भाई सरप्राइज अटैक दे सकते हो। तो भाई कुछ नहीं करना है, बस एंटर कैनन करो, ठीक है। शिकार के आने का वेट करो, जैसे शिकार दिखे तो एग्जिट करो एंड उसको नॉक फिनिश दे दो। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे कि कैसे हम लोग एनिमी वगैरह को सरप्राइज अटैक दे सकते हो। तो चलो यार बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो मेरे भाई आप लोग को ये वाला पजल पॉइंट तो पता ही होगा। तो फिर आप जैसे यहाँ पे आओगे तो एक साउंड बजती है, तो जिस डायरेक्शन में साउंड बज रही है उसी उसी पैच को आपको मारना होता है। तो जिसपे नीला झालर होता है ना, तो यार वो वाला पैच फोड़ दो, आपका यहाँ पे हेल्थ भी फुल हो जाएगा एंड पेटी भी खुल जाएगी। देखो मेरी एक एचपी थी जो कि अभी यहाँ पे फुल हो गई है। तो यहाँ पे आप लूट भी कर सकते हो और अपनी हेल्थ भी फुल कर सकते हो। तो भाई ये हर तीस सेकेंड पे काम करता है। तो जैसे कि अभी देखो एक एनिमी मेरे पीछे के साइड है, मैं उसको बोलता हूँ कि भाई मेरे को डैमेज दे, तो यहाँ पे देखो वो डैमेज दे रहा है मेरे को यहाँ पे, तो डैमेज ले लेते हैं। तो इतना बस हो गया डैमेज, ठीक है। तो फिर अब यहाँ पे वापस से मैं पैच को फोड़ता हूँ। तो यहाँ पे जैसे मैं फायर करता हूँ तो ऊपर लिख के आता है कि भाई चार सेकेंड रुको, ठीक है। तो फिर चार सेकेंड हो गए हैं, तो वापस से एक, दो और ये तीन। अब देखो इसमें से थोड़ा सा म्यूजिक आएगा एंड मेरी हेल्थ फुल हो जाएगी। तो ये आप हर तीस तीस सेकंड पे कर सकते हो, समझ रहे हो। मतलब एक बार इस पजल पॉइंट को आपने यूज किया तो ये वापस से तीस सेकंड बाद तैयार हो जाएगा यूज करने के लिए। तो देखो अभी मैं आगे पीछे गया, ठीक है, वापस से पैच पे फायर करता हूँ तो यहाँ पे देखो अभी चौदह सेकंड लिख के आ रहा है, मतलब चौदह सेकंड वेट करो। तो अभी वेट कर लेते हैं एंड फिर से ये यूज़ करने के लिए हो जाएगा चौदह सेकेंड बाद। वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं। तो देखो ये पहला, दूसरा और ये तीसरा। तो देखो यहाँ से म्यूजिक आया एंड मेरी हेल्थ फुल हो गई। तो आप लोग तीस तीस सेकंड पे कुछ ऐसे नीले झालर वाले पैच को फोड़ के अपनी हेल्थ को फुल कर सकते हो। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे। तो चलो यार बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो भाई मैंने सोचा क्यों ना भाई यार कारपेट का यूज करके इस बड़ी वाली चिमनी पे जाया जाए। तो यहाँ पे मैं अपनी फटाक से कारपेट निकाल लेता हूँ और भाई ड्राइव करके ड्राइव वाली सीट पे बैठ जाता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे स्विच दबाता हूँ तो मेरा कारपेट आगे आगे जाने लगता है और थोड़ी देर में मेरा कारपेट जाके चिमनी से टकराता है। एंड फिर यहाँ पे मैं अपनी जॉयस्टिक को लेफ्ट पकड़ता हूँ और चिमनी से चिपका के ऊपर ऊपर जाने वाले बटन को दबाता हूँ, मतलब जिससे कारपेट ऊपर ऊपर नहीं जाता है उसी वाले बटन को प्रेस प्रेस करते रहता हूँ या फिर दबा के रखता हूँ और चिमनी पे मेरा कारपेट ऊपर ऊपर जाने लगता है। फिर एक ऐसा समय आ जाता है कि मेरा कारपेट एक ही जगह पे गोल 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 घूमने लगता है, ऊपर नहीं जाता है। तो यहाँ पे मैं स्विच दबाता हूँ तो मेरा कारपेट चिमनी से दूर जाता है। वापस से मैं अपने कारपेट को चिमनी से चिपकाता हूँ एंड ऊपर जाने जाने वाले बटन को प्रेस करते रहता हूँ। उतने में ही मेरा कारपेट आ जाता है इस चिमनी के ऊपर एंड अब टाइम आ गया है कारपेट से एग्जिट मारने का और सही लैंडिंग करने का। तो यहाँ पे मैं एग्जिट करता हूँ और भाई चिमनी के ऊपर सही लैंडिंग करने के लिए तैयार हूँ। तो यहाँ पे धीरे धीरे परफेक्ट लैंडिंग करेंगे और ये ये बात एकदम परफेक्ट लैंडिंग हुई है अपनी। ओ भाई ये क्या सीन है भाई, यहाँ पे तो भाई अलग ही सीन है। तो यहाँ पे बीजीएमआई वालों ने फिक्स कर दिया है कि यार चिमनी के ऊपर कोई भी नहीं आ सकता। अगर तो आप चिमनी के ऊपर आते हो तो आपके साथ भी कुछ ऐसा ग्लिच देखने को मिलेगा। तो यार अपना टाइम वेस्ट मत करना और इस चिमनी के ऊपर आने की कोशिश मत करना, ठीक है ना। तो शायद pubg के अंदर अपन चिमनी के ऊपर जा सकते हैं, लेकिन बीजीएमआई के अंदर भाई चिमनी के ऊपर नहीं जा सकते, ठीक है। तो आई होप आप लोग ये सारी चीजें समझ गए होंगे। तो यार आज के लिए बस इतना ही करते हैं, और ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब कर लो। और भाई मिलेंगे नेक्स्ट एक्साइटिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।